टीशू पेपर बनाने का व्यपार कैसे शुरू करें? टीशू पेपर बनाने के व्यपार के लिए आवश्यक लाइसन टीशू पेपर व्यवसाई के लिए आवश्यक कच्चा माल इस व्यवसाई के शुरू करने के लिए आपके पास कच्चा माल होना चाहिए कच्चे माल के रूप में बड़ी साइस की जमबो रूल का इस्तेमाल किया जाता है जो की बड़े-बड़े पाकेट में आपकी यहां तक पहुचाए जाते हैं फिर इनी रूल को आपको काट कर अलग-लग शेप और साइस में चेंज किया जाता है टीशू पेपर बनाने की मशीन टीशू पेपर मेकिंग मशीन पूरी तरह से आटोमेटिक होती है इस मशीन को एक बार प्लेन पेपर रूल से जोड़ देने के बार टीशू पेपर बन के ही बाहर आता है इस मशीन का प्राइस इस से बनने वाले टीशू पेपर की साइस के साथ बदलता है टीशू पेपर बनाने के वैपार के लिए आवश्चक स्थान इस मशीन को शुरू करने के लिए कम से कम 600 से 700 वर्ग फीट स्थान की जरूरत होती है मशीन को इंस्टॉल करने के अलावा पाकिंग के लिए भी कम से कम 100-200 वर्ग फीट जगा की ज़रूरत होती है टीशू पेपर बनाने का प्रॉसेस टीशू पेपर बहुत आसान थरीके से बनाया जाता है इसके लिए एक ही मशीन का इस्तेमाल होता है सबसे पहले पेपर रूल को मशीन में दिये गए रूलिंग जगा पर सेट करें यहां से पेपर रूल का एक हिस्सा मशीन में लगाया जाएगा अगर आपको रंगीन टीशू पेपर बनाना हो तो आप मशीन में मनपसंद रंग डाल कर इससे पेपर को चोड़ सकते हैं, पेपर को किसी तरह का टैग जैसे किसी होटेल रेश्ट्राउंग का नाम आदी देने के लिए इसी गलर पैनल में रबर का टैग लगा सकते हैं, यहां से निकालकर पेपर रूल का हिस्सा आगे असेंब्लिंग के लिए जाता है, Assembling के लिए मशीन में Assembling Roll लगा होता है Assembling Roll से गुजरते हुए पेपर रोल एक तरह से Transparent जैसे की अकसर टिशू पेपर होते हैं हो जाता है यहां से Assembling के बाद पेपर मशीन के Folding सेक्षन में प्रवेश करता है इस सेक्षन में टिशू पेपर पेपर की तरह फूल होकर कटने लगता है कटिंग के बाद टिशू पेपर फूरी तरह से बनकर तयार हो जाता है टिशू पेपर बन जाने पर इसके पाकिंग पर जादा ध्यान देना होता है पैकिंग के लिए आप अपने Registered Tag या Trademark का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने Trademark का छपे Plastic से पैकेट तयार करें और हर पैकेट में 50 यां 100 टिशू पेपर डाल सकते हैं इनको एक बड़े पैकेट में ओर्डर के हिसाब से पैक करके भेज़ दें इस व्यपार को शुरू करने के लिए कुल खर्च लगबग 6-7 लाक रुपे का होता है हाला कि बड़े प्लांट को लगाने के लिए आप और भी स्यादा पैसा लगा कर इस बिजनस की शिरुवात कर सकते हैं इस पैसे में मशीन, ड्रॉ माटीरियल, मशीन के लिए वायरिंग और बाखी चीज़ों की जरूरत को पूरा कितिया जाता है कितना हो सकता है मुनाफ़ा आपको पता है कि एक दिन का प्रोडक्शन लगबग 1500 पैकेट होता है आपको अपने यहां काम करें करमचारियों की सैलरी और मशीन की रपैरिंग तथा मशीन में इस्तेमाल होने वाले दूसरी चीज़ों के खर्चे को निकालने पर एक लाग रुपे तक का मुनाफ़ा हर महीने हो सकता है किन-किन जरूरी लाइसेंस की आवश्यक्ता होगी मार्केटिंग कैसे करें? बाजार में टीशू पेपर की मांग बहुत जादा है साफ सफाई को ध्यान में रखते हुए कई जगाओं पर इसका बहुत जादा इस्तेमाल होता है आप अपने बनाई टीशू पेपर बाजार में रिटेल और होलसेल में बेच सकते हैं रिटेल में बेचने के लिए आप सीरी सीरे बड़े होटेर, रेस्ट्रॉण, आदिस थानों के लिए टीशू पेपर बनाने का ओडर ले सकते हैं रिटेल में आपको कुछ अदिक मुनाफ़ा प्राप्त हो सकता है होलसेल में बेशने के लिए कई बड़ी दुकानों से संपर्क किया जा सकता है प्रतेक वर्ष टिशू पेपर की खपा देशफर में लगवग 12% तक बढ़ रही है इसी वज़ा से टिशू पेपर इंडस्ट्री धीरे-धीरे एक बड़ा रूप ले रही है और लोग इस व्यपार को शुरू करके अच्छा खासा लाब कमा रहे है तो अगर आप भी लाब उठाना चाहते हैं तो आज ही शुरू करें टिशू पेपर मेकिंग बिजनस ओकी क्रेडिट बिजनस ओकी है